अगर आप भी खेलना चाहते हैं, अगर इंटरेस्टेड हैं, पार्टिसिपेट करना चाहते हैं, तो जिस तरह से स्पोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया ने Celection ट्रायल का जो है एक टूर्नामेंट आयोजन किया है, उसमें आप भी पार्टिसिपेट करते हैं सकते हैं, क्योंकि आपके लिए खुला ऑफर है स्पोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया की तरफ से। हमारे साथ मौजूद हैं sport authority of India Kandivali की डायरेक्टर सुस्मिता जोशी जी, उनसे जानते हैं। मैम, सबसे पहले तो ये जो आप लोगों ने एक टूर्नामेंट का आयोजन किया है, क्या है और कब से शुरू हो रहा है?
ये एक टूर्नामेंट नहीं है, ये Celection ट्रायल है। हम लोग ये साल में एक बार करते हैं और 26, 27, 28 फरवरी को साई kandewali में ये Celection ट्रायल होएगा। इसमें 6 डिसिप्लिन का हम Celection ट्रायल करेंगे।
मैम, अगर बात करें स्पोर्ट्स अथॉरिटी इंडिया की, हमने पहले भी जायजा लिया था, काफ़ी कार्य यहाँ पर प्रगत थे। अभी नए नए क्या काम शुरू हुए हैं खेल को लेकर, जैसे 6 खेलों का आप यहाँ पर लोगों को कोच करते हो, ट्रेन करते हो, ऐसे में और क्या आने वाले दिनों में जो खिलाड़ी हैं उनके लिए क्या और आकर्षण का केंद्र होगा ये स्पोर्ट अथॉरिटी?
अभी खेल के लिए तो प्रधानमंत्री जी बहुत ज़्यादा महत्व दे रहे हैं। एक स्लोगन आप लोग सुने होंगे, खेलोगे कूदोगे बनोगे लाजवाब, जबकि पहले था पढ़ोगे लिखोगे बनोगे नवाब, खेलोगे कूदोगे बनोगे खराब। तो एक जो ये स्लोगन है, स्लोगन में ही बहुत बदलाव आया हुआ है। बहुत पैसों का साधन हमारी जो स्पोर्ट्स मिनिस्टर है राठौर जी, जो खुद ही एक ओलंपिक सिल्वर मेडलिस्ट है शूटिंग में, जिन्होंने प्रबंध किया हुआ है, 5 लाख रुपया वो स्कॉलरशिप देंगे जो अभी खेलो इंडिया में बच्चे में जीतेंगे। इसी सेंटर से हमारा एक गोल्ड मेडल आया, एक सिल्वर मेडल आया। औरंगाबाद सेंटर हमारा है, उधर से भी एक हमारा मेडल आया। हमारे पास गोवा सेंटर है, गोवा सेंटर से भी एक मेडल आया। तो उसके हिसाब से ये प्रमाण करता है कि हम लोग बहुत अच्छा ट्रेनिंग दे रहे हैं और महाराष्ट्र के बच्चों को ट्रेनिंग दे रहे हैं। और 75% बच्चे जो है वो महाराष्ट्र के होते हैं, 25% बच्चे जो बहुत ही टैलेंटेड होते हैं, जो बाहर महाराष्ट्र के लगकर जो स्टेट है उन पे जो बच्चे टैलेंटेड होते हैं वो लोग इधर आते हैं और ट्रेनिंग करते हैं।
मैम, अगर बात करें ट्रायल की, जैसे आपने बताया कि 3 दिन ये ट्रायल सेक्शन यहाँ पर चलेगा, उस ट्रायल सेक्शन में 6 खेलों के लिए आप लोग ट्रायल रखोगे, उसमें बच्चों का क्या कोई एज बाउंडेशन है, क्या लिमिट रखी गई है?
हाँ, बच्चों का एज है 10 साल से लेकर 18 साल तक बच्चे यहाँ रहते हैं, मगर जो हम बच्चे लेते हैं वो 10 साल से लेकर 14 साल तक की हम बच्चे लेते हैं। तो रॉ हो तो अच्छा है, जिनका फिजिकल पैरामीटर्स जो हमारी नॉर्म में है, जो सरकार ने निर्धारित किया है, वो जो लोग फुलफिल करते हैं उन लोगों को हम इधर रखते हैं।
मैडम, आपके आने के बाद सेंटर में काफ़ी तब्दीली हुई है, बदलाव हुआ है, क्या क्या बदलाव हो रहे हैं नए नए? क्योंकि हमने देखा है कई नए, जैसे हॉस्टल को लेकर आपने नया निर्माण शुरू किया, ऐसे ही खेल को लेकर क्या कुछ नया निर्माण होने वाला है यहाँ?
मैं यहाँ आने के बाद मेरी जो डिपार्टमेंट है, जो दिल्ली में है, जो मिनिस्ट्री है, उन्होंने मुझे बहुत मदद किया। मैं 2-2.5 साल में मैं 20 करोड़ रुपया लाने के लिए सक्षम हुई हूँ। इसमें से 8 करोड़ रुपया का एक इंडोर हॉल यहाँ पर बनने वाला है।
एक 7.5 करोड़ का सिंथेटिक फुटबॉल ग्राउंड बनने वाला है। इससे पहले हम सैंक्शन हमें मिला था 3 करोड़ रुपए का एक बॉयज़ हॉस्टल और 50 लाख का हमारे पास गर्ल्स हॉस्टल भी है। रेसलिंग हमारा इधर बहुत ही सेंटर में रेसलिंग बहुत अच्छे मात्रा में खेली जाती है, परफॉर्मेंस भी बहुत अच्छी रही है। वो रेसलिंग हॉल के लिए भी 85 लाख हमको सरकार ने दिया है, जो ऑलरेडी अभी बन रहा है, जिसमें बहुत सारा प्रॉब्लम था, पानी गिरता था, वो सब सुधार हो रहा है, तो रेनोवेशन पर है। एक और हॉस्टल बन रहा है जो एलिट लेवल प्लेयर्स के लिए, जो पहले प्रिंसिपल बंगलो था, उसी को ही हम सुधार करके और बंदोबस्त करने जा रहे हैं।
ये जो Celection ट्रायल आप लोग ऑर्गेनाइज कर रहे हो, इसमें पूरे महाराष्ट्र से बच्चे रहेंगे या अदर स्टेट के भी बच्चे होंगे?
यहाँ पे Celection में तो कोई भी आ सकता है, मगर हमारी प्राधान्य रहती है कि महाराष्ट्र की सेंटर है तो महाराष्ट्र के हम ज़्यादा से ज़्यादा बच्चे लें, तो मात्रा के हिसाब से 75% जो है महाराष्ट्र के बच्चे लेते हैं, बाकी 25% हम दूसरा कहीं से अभी आते हैं तो उनको हम टैलेंटेड होता है तो हम ले लेते हैं।
6 खेल के अलावा यहाँ पर और कौन से खेल के ट्रेनिंग सेंटर आने वाले समय में जो है प्लेयर्सों को मिलेंगे?
यहाँ पर बास्केटबॉल तो है, वो भी मिलेगा, टेबल टेनिस है, पहले था, हमारे मैडम चले जाने के बाद हम अभी इतना नहीं कर पा रहे, पर कोई छोटे छोटे बच्चे आते हैं 2-4, वो लोग भी ट्रेनिंग इधर करते हैं। जिम्नास्टिक्स का ट्रेनिंग यहाँ पर होएगा। फुटबॉल इस साल से ऐड होगा डे बोर्डिंग स्कीम में, फुटबॉल के भी कोच हमारे पास उपलब्ध है, तो बेसिक ट्रेनिंग्स दिए जाएंगे।
बिल्कुल, यहाँ पर बेसिक ट्रेनिंग्स भी दिए जाएंगे, लेकिन जिस तरीके से खेल को लेकर देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने खेलो इंडिया का जो नारा और जिस तरह से खेलो इंडिया का शुभारंभ किया गया है, उससे कहीं ना कहीं जो खिलाड़ी हैं, जो टैलेंटेड लोग हैं, स्पोर्ट्स को जो रुचि रखते हैं, उनको कहीं ना कहीं बढ़ावा मिलेगा। देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने हाल ही में खेलो भारत का जो उद्घाटन किया, उसके बाद खेल को लेकर कहीं ना कहीं बढ़ावा देने की कोशिश हर स्टेट में हो रही है। और हम इस वक्त मौजूद हैं kandewali स्पोर्ट अथॉरिटी में, जहां पर Celection जो है रखा गया है, Celection टूर्नामेंट की कहें तो या Celection ट्रायल रखा गया है, जिसमें बच्चों को सिलेक्ट किया जाएगा और इस खेल को कहीं ना कहीं बढ़ावा देने की कोशिश जो है लगातार सरकार द्वारा की जा रही है। हमारे साथ मौजूद हैं sport authority of India Kandivali centre के इंचार्ज राजेश द्विवेदी जी, उनसे जानते हैं जो Celection ट्रायल आप लोग करने वाले हो, 3 दिन का ट्रायल है, उसमें क्या कुछ रखा जाएगा, क्या प्रक्रिया है इस पूरे ट्रायल की?
एक्चुअली स्पोर्ट्स Authority of india का एवरी ईयर Celection जो ट्रायल होता है वो हमेशा जनवरी और फरवरी के महीने में होता है। इस बार हम लोगों ने 26, 27 और 28 फरवरी को ये डेट फाइनल की है। इसमें हमेशा हमारे पास 6 गेम्स थे, लेकिन इस साल हम लोगों ने 2 गेम्स और इसमें ऐड किए हैं। इस प्रकार से 8 गेम जो हैं, इसमें कि सबसे पहले हमारा एथलेटिक है, हॉकी है, रेसलिंग है, कबड्डी है, बॉक्सिंग है, जूडो है, then उसके बाद हमारे पास नए गेम है फुटबॉल और जिम्नास्टिक को भी हम लोगों ने शामिल किया है। एंड इसके साथ साथ हम बच्चों को जो है मैक्सिमम प्रोत्साहित करेंगे कि वो इसमें भाग लें और जो टैलेंटेड बच्चे सेलेक्ट होंगे उनको सेलेक्ट होने के बाद सरकार की तरफ से 330 दिन का ईयरली प्रोग्राम तैयार किया जाता है, जिसमें कि बच्चों को 225 रुपये की बोर्डिंग मिलती है, खाने का अरेंजमेंट होता है, उनके लिए बेहतरीन लॉजिंग अरेंजमेंट होता है, उन बच्चों को अच्छे से अच्छी किट प्रोवाइड की जाती है, उसके साथ साथ उनको मेडिकल की फैसिलिटीज़ मिलती है, एजुकेशन की फैसिलिटी मिलती है एंड <clears throat> जो है एक्सपोज़र मिलता है बाहर जाने के लिए, उनको TA DA और भी दूसरी तरह की सारी फैसिलिटीज़ अवेल कराई जाती है। हमारे पास साइंटिफिक बहुत अच्छे कोचेज़ होते हैं जिससे उनका ट्रेनिंग प्रोग्राम तैयार किया जाता है। उसके साथ साथ उनका जो है पूरा एक मॉनिटरिंग होती है। इस तरह के एक प्रक्रिया पूरी कंप्लीट की जाती है।
अगर किसी को पार्टिसिपेट करना है तो वो क्या प्रक्रिया होगी, कैसे वो पार्टिसिपेट कर सकते हैं इस Celection ट्रायल में?
देखिए, वैसे तो आज हमारा जो देश है वो काफ़ी तरक्की में है, हमारे बच्चे देश के बहुत अच्छा कर रहे हैं और अभी धीरे धीरे इतना टफ कंपटीशन होता जा रहा है कि हमें Celection प्रक्रिया में भी बहुत ही समझ के और बहुत तरीके से Celection किया जाता है। इसमें हमारे पास हम लोग की कोशिश है कि हम कम एज के बच्चों को लेके और उनको ज़्यादा एज तक अच्छा ट्रेनिंग प्रोग्राम तैयार करें, जिससे वो हमारे देश का नाम और अच्छी तरीके से रोशन करें। और हम लोग ने इस साल यहाँ पर 10 साल से बच्चों को तैयार करने की कोशिश कर रहे हैं कि मैक्सिमम 10 साल, मिनिमम 10 साल का बच्चा हो और 10 से 14-15 साल तक हमारे इसमें लिस्ट में वो सेलेक्ट हो जाए और एटलीस्ट उसको 18 से 20 साल तक हम लोग एक अच्छा प्लेटफॉर्म दे पाएँ देश के लिए।
खेलो भारत का जो उद्घाटन प्रधानमंत्री जी ने किया है, उसकी अगर हम बात करें तो यहाँ पर स्पोर्ट्स अथॉरिटी को लेकर किस तरह से उस पर कार्य किया जा रहा है?
खेलो इंडिया के तहत हमारे अभी बच्चों लोगों ने बहुत अच्छा रिजल्ट दिया है। हमारे सेंटर से भी काफ़ी बच्चे दिल्ली गए थे और बॉक्सिंग में भी गोल्ड है, ब्रॉन्ज भी है, दूसरे गेम में भी हमारे रिजल्ट अभी धीरे धीरे आएंगे। हमारे जो सेंटर थे, मुंबई था महाराष्ट्र में, उसके अलावा गोवा था, उसके बाद दमन दीव था, दमन से भी हमारे रिजल्ट आ रहे हैं। तो हमारे ओवरऑल रीजनल सेंटर का रिजल्ट खेलो इंडिया में भी बहुत अच्छा दिखाई दे रहा है।
Celection ट्रायल के लिए रजिस्ट्रेशन कब से शुरू होगा या चालू है प्रक्रिया, कैसे रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं बच्चे?
देखिए, उसके लिए हमने जो डेट डिसाइड की है वो 26, 27 और 28 फरवरी की है और सुबह जो है वो प्रक्रिया 7 से लेके 5 बजे तक के बीच में पूरी की जाएगी। उसके लिए जो गेम वाइज सभी कोचेस को पास बच्चे आके रिपोर्ट करेंगे और उसके बाद उनकी लिस्टिंग होगी। लिस्टिंग होने के बाद कोच जो है वो उनको बताएंगे कि उनका किस प्रकार से किस टाइम पे उनको ट्रेनिंग प्रोग्राम उनका तैयार करके वो सेलेक्ट करेंगे।
बिल्कुल, धन्यवाद हमसे बात करने के लिए। लेकिन जिस तरीके से हम बात करें तो खेलो भारत को लेकर और जिस तरह से खेल को बढ़ावा देने की सरकार की पूरी कोशिश है, लगातार खेल को बढ़ावा देने के लिए सरकार हर प्रयास करने में लगी हुई है कि किस तरह से जो खिलाड़ी हैं, जो स्पोर्ट पर्सन है, वो किस तरह से आगे आएँ और उनका जो टैलेंट है वो लोगों तक पहुंचाया जा सके। कैमरामैन FS Patel के साथ प्रदीप शर्मा, in24news, Mumbai.